Hey guys, welcome to my channel teachestolearn. जैसा कि आपको पता है, हमारा चैप्टर नंबर सेवन स्टार्ट हो चुका है, जिसकी ऑलरेडी थ्री वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं। फर्स्ट टू वीडियोस में हमने क्या डिस्कस किया था, सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में। ये जो फर्स्ट टॉपिक है हमारे इस चैप्टर का, सर्कुलेटरी सिस्टम। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आई थी उसमें हमने डिस्कस किया था एक्सक्रीशन इन एनिमल्स के बारे में, जो ये रहा हमारा सेकंड टॉपिक। और आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है उसमें हम बात करेंगे transport of substances in animal in plants. अगर आपने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप उसे डिस्क्रिप्शन में Playlist का लिंक गिवन है, वहाँ से देख सकते हैं। So let's start our video. जो ट्रांसपोर्ट ऑफ सब्सटेंस है इसके बारे में जो हमारा फर्स्ट चैप्टर था न्यूट्रिशन इन एनिमल, उसमें हमने पढ़ा था कि जो Plants हैं take water and minerals nutrients from the soil through the roots and transport it to the leaves. जब चैप्टर वन हमने स्टडी किया था तब उसमें हमने देखा था कि कैसे जो Plants हैं वो सॉइल से रूट्स के थ्रू मिनरल्स और वाटर्स को एब्जॉर्ब करते हैं और उसके बाद उन्हें लीव्स में ट्रांसपोर्ट कर देते हैं। द लीव्स, और जो लीव्स क्या करती हैं, जो फूड वो बनाती हैं वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ करके ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस वो रूट्स तक पहुंचा देती हैं। You also learn in chapter six that food is a source of energy and every cell of organism get energy by the breakdown of glucose. अब इससे जो पहले का चैप्टर था उसमें हमने यही पढ़ा था कि कैसे जब हम इनहेल करते हैं तो ऑक्सीजन हमारी बॉडी के अंदर जाती है और उसी ऑक्सीजन से जो हमारा ग्लूकोज होता है वो ब्रेक डाउन होता है और हमारी बॉडी को एनर्जी मिलती है। और उस एनर्जी का यूज़ करके जो सेल्स होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ करते हैं हमारी लाइफ में की जो भी वाइटल एक्टिविटीज़ हैं वो सेल्स उसी एनर्जी का यूज़ करके क्या करते हैं। Therefore food must be made available to every cells of organism. इसीलिए फूड का अवेलेबल होना सभी ऑर्गेनिजम्स के लिए ज़रूरी है। Have you wondered how water and nutrients absorb by the roots and transport to the leaves? वही है कि क्या आपने कभी सोचा है कि जो रूट्स हैं वाटर और न्यूट्रिएंट्स तो एब्जॉर्ब कर लिए पर वो लीव्स तक कैसे ट्रांसपोर्ट होते हैं, और जो लीव्स फूड बना लेती हैं वो उसके बाकी पार्ट्स तक कैसे ट्रांसपोर्ट होते हैं। तो हम इसी इन्हीं जो दो क्वेश्चंस हैं इन्हीं के बारे में आज के इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि जो वाटर और न्यूट्रिएंट्स हैं जो रूट एब्जॉर्ब करती है वो लीव्स तक कैसे ट्रांसपोर्ट होते हैं। Transport of water and minerals. Plants absorb water and minerals by the roots. हमें पता है किससे एब्जॉर्ब करते हैं, रूट्स से। अब रूट्स में क्या होते हैं, रूट के भी रूट हेयर होते हैं। अब इस रूट हेयर का क्या काम है, जो रूट हेयर होते हैं increase the surface area of the root for the absorption of water and mineral nutrients dissolve in water. Means कि वाटर में जो भी मिनरल्स डिज़ोल्व होते हैं उसको एब्जॉर्ब करने के लिए ये root hair surface area root का इंक्रीज़ कर देते हैं। मान लीजिए ये हमारे पास एक प्लांट है, ये क्या है, उसका एक रूट है। रूट हेयर क्या हो जाएंगे, इसी रूट के और छोटे-छोटे जो पार्ट्स हो जाएंगे ना, यही क्या हो जाएंगे, इसका रूट हेयर हो जाएंगे। अब कहाँ ये अकेली रूट और कहाँ ये रूट के साथ रूट हेयर, तो इससे क्या हुआ, सरफेस एरिया इंक्रीज़ हो गया इस रूट का। जब रूट का सरफेस एरिया इंक्रीज़ हुआ तो वो वाटर और मिनरल्स को ज़्यादा एब्जॉर्ब कर पाएगी जो वाटर में डिज़ोल्व है। The root hair is in contact with the water present between the soil particles. जो रूट हेयर होता है सॉइल पार्टिकल्स के बीच में जो भी वाटर प्रेजेंट होता है रूट हेयर उनके कांटेक्ट में रहता है, ताकि वो उस वाटर से वाटर तो एब्जॉर्ब करेगा ही करेगा, साथ में वाटर में जो मिनरल न्यूट्रिएंट्स हैं उनको भी एब्जॉर्ब कर सके। Can you guess how water moves from the root to the leaves? अब रूट तो क्या है, प्लांट है, प्लांट के नीचे है रूट और ये प्लांट है, प्लांट के लीव्स यहाँ ऊपर रहेंगी, तो कैसे रूट से जो वाटर है लीव्स तक पहुँचेगा, क्योंकि ये तो हम ये सोच सकते हैं ना कि ग्रेविटेशन लॉ के बिल्कुल ऑपोजिट हो जाएगा। What kind of transport system is present in plant? किस तरह का ट्रांसपोर्ट सिस्टम प्लांट में प्रेजेंट है जिसके कारण ग्रेविटेशन लॉ के अगेंस्ट नीचे से वाटर ऊपर जाला जा रहा है लीव्स में। अब बूझो को क्या लगता है कि Plants में भी ना कोई पाइप लगी होगी to transport water to the entire plant like we have our homes for the supply of water. अब जैसे हमारे होम्स में ये क्या है, टैंकी है, टैंकी से पाइप लगी हुई है किचन के लिए, वहीं से पाइप लगी हुई है बाथरूम वगैरह के लिए। तो वही उसको लग रहा है कि जैसे हमारे घर में टैंकी वगैरह होती है और उससे पाइप्स लगी होती हैं ताकि वाटर की सप्लाई हो सके हमारे होम में, वैसे ही प्लांट में भी इसी तरह की कोई पाइप्स लगी होंगी। देखते हैं बूझो को ये जो लग रहा है ये सही है या फिर गलत है। देखिए, वेल बूझो is right, जो बूझो है वो राइट है, पर किस तरह? Plants have pipe like vessels to transport water and nutrients from the soil. जो Plants होते हैं ना उनके पास एक पाइप लाइक वेसल होती है जिससे वो वाटर और न्यूट्रिएंट्स को ट्रांसपोर्ट करते हैं सॉइल से। The vessel are made up of special cells forming vascular tissue. ये जो वेसल्स होती हैं स्पेशल सेल से बनी रहती हैं जिनका नाम क्या है, वेस्कुलर टिश्यू। मतलब वेस्कुलर टिश्यू से ये, अ, मतलब वेस्कुलर टिश्यू ये बना लेती हैं वेसल से। जो टिश्यू होता है वो क्या होता है, group of cells that perform special function in an organism. अभी तक हमने सिर्फ सेल के बारे में देखा था कि जो सेल होता है वो क्या होता है चैप्टर फर्स्ट में। सेल क्या था कि जो स्मॉलेस्ट यूनिट है लिविंग ऑर्गेनिज्म की वो क्या है, सेल है। स्मॉलेस्ट यूनिट क्या थी, सेल थी। अब इन्हीं छोटे-छोटे स्मॉलेस्ट यूनिट को मिलाकर हम क्या बना लेते हैं, एक टिश्यू बना लेते हैं। और टिश्यू का मेनली फंक्शन क्या है कि ये किसी भी ऑर्गेनिज्म में कोई स्पेशल फंक्शन कर रहा होगा उसे हम क्या कहेंगे, टिश्यू कहेंगे। जो वेस्कुलर टिश्यू है for transport of water and nutrients, उस जो ये टिश्यू है वेस्कुलर टिश्यू है, जो मेनली फंक्शन इसका क्या है, न्यूट्रिएंट्स और वाटर को ट्रांसपोर्ट करना प्लांट में, उसका नाम क्या हो जाता है, जाइलम। तो बेसिकली ये जाइलम ही है जिसके कारण वाटर और न्यूट्रिएंट्स सॉइल से लीव्स में ट्रांसपोर्ट हो रहा है किसी भी प्लांट में। The xylem form a continuous network of channel that connect root to the leaf through the stem and branches and thus transport water to the entire plant. जब जैसे हमारे होम में टैंक से डिफरेंट डिफरेंट पाइप्स है और उनका कॉन्टीन्यूस नेटवर्क है, कनेक्शन है, वैसे ही जाइलम भी क्या बना लेता है, कंटिन्यू नेटवर्क बना लेता है रूट से लीव्स तक और स्टेम से भी जो ब्रांचेज हैं प्लांट की वहाँ तक, ताकि जो वाटर है वो पूरे एंटायर प्लांट में ट्रांसपोर्ट हो सके। अब यहाँ पे एक पहेली का क्वेश्चन है, इसको आप पढ़िए और सोचिए। ये थोड़ा टॉपिक डिफरेंट है तो हम पहले बाकी चीज़ें कम कवर कर लें, फिर हम इसके क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। अब ये तो हमने बात कर ली वाटर और न्यूट्रिएंट्स कैसे ट्रांसफ़र हुए। अब you know that leaves, जो लीव्स फूड बनाती हैं वो कैसे ट्रांसपोर्ट होता है। The food has to transport to all part of the plant, उसको भी पूरे, अ, जो प्लांट के बाकी पार्ट हैं वहाँ तक तो ट्रांसपोर्ट होना पड़ेगा। ये भी एक वेस्कुलर टिश्यू के द्वारा होता है जिसका नाम क्या है, phloem. Thus xylem and phloem transport substances in plants. Xylem क्या कर रहा है, वाटर और मिनरल ट्रांसपोर्ट कर रहा है, और फ्लोएम क्या कर रहा है, फूड को ट्रांसपोर्ट कर रहा है जो लीव्स बना रही हैं। अब इसको एक एक्टिविटी के थ्रू भी हम डिस्कस कर सकते हैं। यहाँ पे एक्टिविटी दी गई है, इसमें करना क्या है, हमें एक ग्लास लेना है, ग्लास में वाटर डाल के उसमें क्या करनी है, रेड इंक डाल देनी है और उसके अंदर एक हर्ब डाल देना है उसकी स्टेम को कट करके। फिर हम क्या देखेंगे, जो कट, उसको भी इसको कट कर दिया और उसके बाद नेक्स्ट डे हम इसको एब्जॉर्ब करेंगे। Does any part of herb appear red, क्या कोई भी इसका पार्ट हर्ब का रेड लग रहा है? तो हम क्या देखेंगे, जो इसका नीचे वाला स्टेम था ना, वही पार्ट हमें रेड लगेगा। तो जब हम उसको कट करके देखेंगे तो हम क्या देखेंगे कि रेड, ये जो एनलार्ज्ड व्यू वहाँ पे दिखाया हुआ है, इससे हमें क्या पता चलेगा कि जो ये स्टेम है, स्टेम से नीचे से रेड कलर इसके थोड़ा-थोड़ा ऊपर वाले पार्ट्स में पहुँचा हुआ होगा। तो इससे हमें क्या पता चला कि जो वाटर है, आखिर ये जो प्लांट है ये किसे एब्जॉर्ब कर रहा था, वाटर को एब्जॉर्ब कर रहा था। और वाटर में क्या मिली हुई थी, रेड इंक। तो वैसे ही वाटर में मिनरल्स मिले होते हैं। तो जब भी जो ये प्लांट का रूट है वो वाटर को एब्जॉर्ब करता है तो साथ-साथ जो मिनरल्स हैं वो भी इसकी, इसका जो प्लांट के पार्ट्स हैं वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं और नीचे से एब्जॉर्ब करके जाइलम के थ्रू वो इसके बाकी पार्ट्स में ट्रांसपोर्ट करते हैं। You can cut, वही उन्होंने बोला कट करके आप देख सकते हैं। फ्रॉम दिस एक्टिविटी हमें पता चला कि वाटर अप मूव करता है स्टेम्स के through. In other words stem conduct water just like red ink, mineral dissolve in water also move up the stem. ये डिस्कस कर चुके हैं अलॉन्ग विद वाटर। वाटर के साथ जैसे इंक ऊपर जा रहा है वैसे ही वाटर में डिजॉल्व मिनरल भी उसके मीन्स अपवर्ड मूव करते हैं। Water and minerals go to the leaves, फिर लीव्स में जाते हैं एंड अदर प्लांट पार्ट्स, और जो भी प्लांट्स के बाकी पार्ट्स हैं वहाँ तक भी वाटर और मिनरल्स पहुँचते हैं। और ये कौन करता है, जाइलम, क्योंकि जाइलम इसके अंदर नैरो ट्यूब होती है जिसके थ्रू वाटर और मिनरल्स लीव्स या फिर उसके बाकी प्लांट्स के बाकी पार्ट्स तक पहुँचते हैं। Boojho wants to know why plant absorb a large quantity of water from the soil then give it off by transpiration. अब इसका जो रीज़न क्या है, एब्जॉर्ब तो इसलिए करता है क्योंकि उसे ज़्यादा से ज़्यादा क्या चाहिए, मिनरल्स चाहिए, ठीक है। और वो ट्रांसपिरेशन क्यों कर देता है, इससे पहले हमें पता होना चाहिए ट्रांसपिरेशन होता क्या है। बेसिकली ट्रांसपिरेशन ये है जिसमें लॉस ऑफ वाटर करती है। जो प्लांट के पा-, पार्ट्स हैं, लीव्स हैं, वो जब वाटर का लॉस करेंगी अपने पार्ट से तो उसे ही क्या कहा जाता है, ट्रांसपिरेशन कहा जाता है। इसका एक तो रीज़न ये है कि जब भी प्लांट के पार्ट रेस्पिरेशन करते हैं तो जो प्लांट होता है वो कूल हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, मीन्स उसके जो प्लांट के पार्ट हैं वो कूल हो जाएँगे, ठीक है। एक तो इसका ये रीज़न हो गया ट्रांसपीरेशन करने का। जो दूसरा रीज़न है उसको यहाँ पे इन्होंने ट्रांसपीरेशन दिया है, हम उसको पढ़ के समझने की कोशिश करते हैं। जो ट्रांसपीरेशन है class7th में आपने पढ़ा होगा, लॉट ऑफ वाटर रिलीज करता है by the process of transpiration. जो प्लांट जब ज़्यादा वाटर रिलीज करेगा अपनी बॉडी से उसे क्या कहा जाया गया है, Transpiration. Plants absorb mineral nutrients and water from the soil. Soil से न्यूट्रिएंट्स और वाटर एब्जॉर्ब करते हैं। सारा का सारा वाटर जो उन्होंने एब्जॉर्ब किया यूटिलाइज तो नहीं होगा। जो वाटर उसके बाद जो बाकी का वाटर है वो क्या होगा, वेपोरेट हो जाएगा through the stomata present on the surface of leaf by the process of transpiration. क्योंकि जब वो क्या कर रहे होंगे फोटोसिंथेसिस, तो अपना स्टोमेटा ओपन करते हैं तो उसी के थ्रू जो भी बाकी का वाटर है वो इवेपोरेट हो जाता है और उसे क्या कहा गया है, transpiration. The evaporation of water from leave generate a suction pull. ये जो सक्शन पुल ऐसा है कि जैसे आप कोई, अ, ड्रिंक पी रहे हो और आपने पाइप लगा रखी है और आप इसे ऊपर से क्या कर रहे हैं, सक कर रहे हैं। तो सक करते हैं तो नीचे का जो भी जूस है वो क्या होता है, हमारी बॉडी में आ जाता है, मीन्स हमारे माउथ में आ जाता है नीचे का जूस। तो वैसे ही इसमें भी क्या हो रहा है, जब वाटर की वेपोरेशन होती है, वाटर की वेपोरेशन क्या है कि जो स्टेम्स है वहाँ से वाटर कहाँ आ जाए, लीव्स में आ जाए। तो लीव्स में आएगा कैसे, जब सक्शन पुल डेवलप होगा, मीन्स नीचे से ऊपर आ गया। Which can pull water to a great height in the tall tree. अब इसके कारण होता क्या है कि जो वेपोरेशन तो होगी, क्योंकि स्टोमेटा ओपन हुआ है और फोटोसिंथेसिस में वेपोरेशन तो होनी है, तो उससे फ़ायदा क्या हुआ कि जो टॉल ट्रीज़ हैं, इस वेपोरेशन के थ्रू टॉल ट्रीज़ के ऊपर वाले पार्ट में भी, जो प्लांट है उसके ऊपर वाले पार्ट तक भी वाटर और मिनरल्स पहुँच जाते हैं। अगर ये ट्रांसपीरेशन ना हो तो जो टॉल ट्रीज़ होएँ उन, उनमें ग्रेट हाइट तक वाटर ना पहुँच पाए। तो ट्रांसपीरेशन का एक फ़ायदा तो क्या हो गया, कूल करता है प्लांट को, और दूसरा क्या है कि ये वाटर को ग्रेट हाइट तक ले जाता है टॉल Plants में, ताकि वहाँ पर भी उनको वाटर और मिनरल्स मिल सके। तो ये था हमारा ये पूरा चैप्टर। अब यहाँ पे मैंने आपसे कहा, जो पहेली ने क्वेश्चन पूछा है आपने सोचा, सोच तो लिया ही होगा, इतना तो यकीन है मुझे आप पे। तो अब इसका हम आंसर डिस्कस करते हैं। यहाँ पे पहेली क्या कह रही है कि जब उसकी मम्मी लेडी फिंगर मीन्स भिंडी होती है या फिर दूसरी वेजिटेबल्स, जब भी वो सूख जाती हैं तो वो उन्हें पानी में रख देती हैं। तो पानी में रखने के बाद आप देखते हैं वो ना थोड़ी फूल जाती है और थोड़ी हरी हरी ताज़ी लगने लग जाती है। तो ऐसा होता क्यों है? तो ये ना एक प्रोसेस है जिसे हम क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं। ये ऑस्मोसिस के थ्रू होता है। ऑस्मोसिस में होता क्या है, जो वाटर है, लेडी फिंगर है, ड्राइंग तो मेरी बनेगी नहीं, आप समझ लेना कि समझ लो कि ये क्या है, लेडी फिंगर है। तो लेडी फिंगर में क्या हुआ, इसके अंदर जो वाटर है, वाटर इसके अंदर तो कम है और बाहर जिसमें वाटर के कंटेनर में हमने इसे रखा हुआ है, दोबारा बना लेती हूँ, ये क्या है, यहाँ पे लेडी फिंगर रखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे बाहर क्या है, वाटर ज़्यादा है अब और अंदर क्या है, वाटर कम है। तो जो वाटर है वो मूव कैसे करता है, high concentration to low concentration वो मूव करता है। बाहर वाटर ज़्यादा है तो बाहर से वाटर ये जो लेडी फिंगर है उसके अंदर चला जाएगा, इसी के कारण लेडी फिंगर क्या हो जाती है, फूल जाती है और हमें ऐसी लगती है कि वो फ्रेश हो गई है। तो ये जो प्रोसेस है जिसमें कोई भी चीज़ high concentration to low concentration move करती है, उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस कहते हैं। इसके बारे में डिटेल में आप हायर क्लासेस में स्टडी करेंगे। तो यहाँ पर कंप्लीट होता है हमारा ये जो चैप्टर नंबर सेवन है पूरा अच्छी तरह से। नाउ हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि इस पूरे चैप्टर में बेसिकली हमने स्टडी क्या किया है। सबसे पहले हमने ब्लड के बारे में देखा था, जिसमें हमने देखा था कि ऑर्गेनिजम्स में जो भी ब्लड होता है वो क्या करता है, फूड और ऑक्सीजन को डिफरेंट पार्ट्स तक लेकर जाता है और जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उसे डिफरेंट पार्ट्स से कलेक्ट करके एक्सक्रेट करा देता है। सेकंड, सर्कुलेटरी सिस्टम में हार्ट और ब्लड वेसल्स के बारे में हमने स्टडी किया था। ह्यूमन में ब्लड जो फ्लो करता है आर्टरीज और वीन के थ्रू फ्लो करता है और हार्ट एक पंपिंग ऑर्गन की तरह एक्ट करता है। ब्लड में क्या-क्या होता है, प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स प्रेजेंट होते हैं। जो ब्लड होता है रेड क्यों होता है, क्योंकि इसमें एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है, रेड पिगमेंट, जिसका नाम क्या है, हीमोग्लोबिन। इसी के कारण ब्लड का कलर रेड होता है। जो ह्यूमन की हार्ट बीट है नॉर्मली पर मिनट हार्ट रेट कितनी होती है, seventy to eighty times, means human का हार्ट एक मिनट में seventy to eighty times beat करता है। आर्टरीज क्या करती हैं, ब्लड हार्ट से दूसरे पार्ट्स तक लेके जाती है, मीन्स ऑक्सीजन रिच ब्लड को हार्ट से बाकी पार्ट्स तक लेके जाती हैं, और जो वेन्स होती हैं वो बाकी पार्ट्स से ब्लड कलेक्ट करके दोबारा हार्ट तक लेकर आती हैं, जिसमें कौन सी रिच ब्लड होता है, carbon dioxide rich blood present होता है। जो हमारी बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट रिमूव होता है उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, एक्सक्रेशन। एक्सक्रेशन सिस्टम में हमने क्या क्या पढ़ा था, किडनी थी, यूरेटर्स थे टू, यूरिनरी ब्लैडर्स थे और क्या था, यूरेथ्रा। जो हम स्वेट है, हमने देखा था कि हमारे ड्रेस पे पैचेस वगैरह क्यों पड़ जाते हैं, क्योंकि हमारे स्वेट में सॉल्ट और यूरिया प्रेजेंट होते हैं, इसी के कारण वो हमारी बॉडी से जब भी रिमूव करते हैं वाटर के साथ तो हमारे जो क्लोथ होते हैं उस पर पैचेस आ जाते हैं। जो फिश होते हैं वो कैसे एक्सक्रेट करते हैं, क्या एक्सक्रेट करते हैं? अमोनिया, जो डायरेक्टली वाटर में डिज़ोल्व हो जाता है। जो बर्ड्स हो गए, इंसेक्ट हो गए या लिजार्ड हो गए, ये क्या एक्सक्रेट करते हैं? Uric acid in solid, in semi solid form. Water and minerals are absorb by the roots from the soil. ये तो हमने आज ही पढ़ा है कि इसे सॉइल के रूट्स एब्जॉर्ब करते हैं। जो पार्ट वाटर को दूसरे, अ, मतलब प्लांट के बाकी पार्ट्स तक ट्रांसपोर्ट करता है उसका नाम क्या है? जाइलम। और वो वेस्कुलर टिश्यू जो फूड को, अ, लीव्स से बाकी पार्ट तक ट्रांसपोर्ट करता है उसका नाम क्या है? Phloem. Lot of water is lost by plant in form of vapour through stomata during transpiration. Transpiration में क्या होता है? स्टोमेटा के थ्रू जब बहुत ज़्यादा वाटर लॉस्ट होता है इन फॉर्म ऑफ वेपर, उसे ही क्या कहा गया है? ट्रांसपीरेशन। ट्रांसपीरेशन के क्या फ़ायदे थे कि ये वाटर को एब्जॉर्ब करके रूट्स से स्टेम और लीव्स तक भी पहुंचा देता है, क्योंकि इससे क्या होता है, वाटर को पुल अप करता है, सक्शन पुल डेवलप करता है। तो बेसिकली यही सारा था जो हमने इस चैप्टर में डिस्कस किया। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.